सलाम, नमस्ते। Edufun Adda पर आप सभी का स्वागत है। तो आज हम आपके जो DIAC है, DIAC, TRIAC और यूजेटी, इनसे रिलेटेड 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो डिस्कस करेंगे। ठीक, तो आप लोग बने रहिए। ये क्वेश्चन सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए और आपके जो बोर्ड के एग्ज़ाम होंगे, यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम, उन सभी के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट हैं। तो स्टार्ट करते हैं। जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, how many minimum thyristor are required to make a TRIAC. तो एक TRIAC बनाने के लिए आपको कम से कम कितने ट्रांजिस्टर की ज़रूरत, थायरिस्टर की ज़रूरत होती है। तो जो आपने अगर TRIAC का सिंबल देखा होगा तो TRIAC का जो सिंबल होता है वो कुछ इस तरह से होता है आपका। ठीक, ये कॉमन दो टर्मिनल होते हैं, कॉमन टर्मिनल, एक आपका होता है गेट टर्मिनल। ठीक, तो इस तरह से इसका सिंबल होता है। तो इसमें कम से कम आपको दो ट्रांजिस्टर थायरिस्टर चाहिए। सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। How many terminal does a DIAC है। जो DIAC होता है इसमें कितने टर्मिनल होते हैं? तो जो DIAC होता है आपका उसमें दो टर्मिनल होते हैं। ठीक, जो DIAC का सिम, आपका सिम, सिंबल होता है वो सेम जो आपका सिंबल होता है किसका, ट्रायक का, उसी की तरह होता है। बस इसमें क्या होता है, TRIAC में आपके तीन गेट टर्मिनल होते हैं और DIAC में आपके दो टर्मिनल होते हैं। ठीक, टर्मिनल वन और टर्मिनल टू, इसमें भी दो आपके सी आर एंटी पैरेलल पे कनेक्ट होते हैं। इसका आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा टू। ठीक है, डायो कितने टर्मिनल होते हैं? दो टर्मिनल, वन और टू। अगर ये TRIAC होता है तो इसमें आपके तीन टर्मिनल होते हैं, एक आपका कौन सा और टर्मिनल होता है, गेट टर्मिनल और एक्स्ट्रा होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन वही है, how many terminal does a TRIAC है। तो TRIAC में आपके कितने टर्मिनल होंगे? तीन टर्मिनल होंगे। ठीक, आपको हम बता चुके हैं, दो तो आपके ये हो गए, ये terminal one, terminal one, terminal two और एक आपका कौन सा होगा, गेट टर्मिनल, तीन टर्मिनल होंगे। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, how many terminals are there in UJT. जो यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर है इसमें कितने टर्मिनल होते हैं? तो जो यूजेटी होता है आपका इसमें भी आपके तीन टर्मिनल होते हैं। ठीक, तो तीन टर्मिनल आपके यूजेटी में कौन कौन से होते हैं? तो तीन टर्मिनल यूजी में आपके होते हैं टर्म, टर्मिनल वन, ठीक है, बेस वन, बेस टू बोलते हैं इसको, और एक टर्मिनल आपका होगा इमिटर। तो इस तरह से इसमें आपके तीन टर्मिनल होते हैं, इमिटर, बेस वन और बेस टू। ठीक, तो इसमें इसका आपका आंसर सही हो जाएगा तीन। यूजेटी में भी आपके तीन ट्रांजिस्टर होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट, सॉरी यूजेटी में भी आपके तीन टर्मिनल होते हैं। ठीक है, यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर है, इसमें जंक्शन एक नाम से ही समझ में आ रहा है यूनी, तो जंक्शन एक होगा, लेकिन जो इसके टर्मिनल है, टर्मिनल आपके तीन होंगे, बेस वन, बेस टू और एमिटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what are the terminals of a UJT. UJT के इनमें से कौन से टर्मिनल है? Collector base emitter, emitter base one, base two. Just अभी हमने आपको बताया, इसमें एमिटर होता है, बेस वन होता है, बेस टू होता है, गेट ड्रेन सोर्स ये सब नहीं होते, ये मॉसफेट फैट में होते हैं। ठीक, ये नॉर्मल ट्रांजिस्टर में होते हैं कलेक्टर बेस एमिटर। तो इसका आपका आंसर सही हो जाएगा बी, एमिटर होता है। ठीक, अगर आप यूजेटी देखना चाहो तो जैसे ये एक एन टाइप का होता है, इसमें एक सिंगल जंक्शन बनता है, एक पी टाइप का यहाँ पे इंसर्ट, तो पी एन के बीच में एक सिंगल जंक्शन रहता है।
और आपका एक terminal one, base one, base two, ठीक है, बेस वन, बेस टू और एक आपका होता है इमीटर। तो आपके तीन टर्मिनल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, which is an example of DIAC. इनमें से डायक का कौन सा एग्जाम्पल है? तो N T six four zero eight एक आपका डायक है, इसका एग्जाम्पल है। ये बस आप ध्यान में रख लेना, अपना दिमाग में बैठा लेना, बस ये एक दो कुछ एग्जाम्पल है, ये आ सकते हैं आपके, इसलिए मैंने बता दिया। What is an example of TRIAC, इसमें ट्रायक का कौन सा एग्जाम्पल है? तो B T one three six ये आपका एक कौन सा होता है, ट्रायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many doped region do a standard TRIAC है। जो इसके स्टैंडर्ड ट्रायक होता है इसमें आपके छः डोप्ड रीजन होते हैं, यानी कि सिक्स डोप्ड रीजन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, DIAC is a unidirectional device. ये बात बिल्कुल गलत है। डायक है जो आपका वो कैसी डिवाइस होती है, बाई डायरेक्शनल डिवाइस होती है। तो इसका आपका बी ऑप्शन हो जाएगा फॉल्स, ठीक। तो ट्रू फॉल्स पूछा तो ये फॉल्स हो गया आपका, क्योंकि डायक यूनी डायरेक्शनल नहीं, कैसी बाई डायरेक्शनल डिवाइस होती है। अगर आप लोग क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसा लगा, और किसी सब्जेक्ट के और चाहते हो तो वो भी कमेंट करके बताना। TRIAC is an unidirectional device, direct TRIAC universal device है, ये भी फॉल्स है। ट्रायक भी आपकी कैसी डिवाइस होती है, बाई डायरेक्शनल डिवाइस होती है, बाई डायरेक्शनल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ट्रायक इज यूनिपोलर डिवाइस. तो ट्रायक भी आपकी यूनिपोलर डिवाइस नहीं होती, ये भी आपका फॉल्स है, इसका बता दिया था ना फॉल्स। हाँ, ट्रायक आपका क्या फॉल्स, ये फॉल्स है क्योंकि ट्रायक यूनिपोलर डिवाइस नहीं होती, बाईपोलर डिवाइस होती है। बाईपोलर का मतलब है इसमें इलेक्ट्रॉन और होल दोनों करंट कंस्टिट्यूट करते हैं, ठीक है। अगर सिर्फ इलेक्ट्रॉन या सिर्फ होल की वजह से होता है तब आप कहते हैं यूनिपोलर, लेकिन जब दोनों की वजह से होता है तो हम बोलते हैं बाईपोलर। ये आपकी बाईपोलर डिवाइस है ट्रायक, तो इसका आपका ट्रायक इसमें यूनिपोलर लिखा है इसलिए गलत हो जाएगा, false. DIAC can act as AC switch, ये बिल्कुल सही बात है। डायोड की तो मेन एप्लीकेशन होती है कि ये स्विच की तरह काम करता है, और ये जो आपका ट्रायक होता है इसको भी डायक आपका ट्रिगर करने के लिए यूज़ किया जाता है, to trigger dry TRIAC. Next question है, TRIAC can act as AC switch. जो ट्रायक है आपका वो एसी स्विच की तरह काम कर सकता है, ये बात भी बिल्कुल सही है। ट्रायक आपका एसी स्विच की तरह काम करता है। What are the working region of a uni junction transistor UJT. तो यूजेटी है जो आपका वो हमेशा किसमें, निगेटिव रेजिस्टेंस रीजन में काम करता है, निगेटिव रेजिस्टेंस रीजन में। ये आपका यूजेटी होता है वो एम्पलीफायर की तरह काम नहीं करता है, और यूजेटी आपका एक ऐसे एक ऑसिलेटर की तरह काम करता है, ऑसिलेटर की तरह। इसका आपका आंसर हो जाएगा negative resistance region, B option C. ये जो बाकी चीज़ें बताते हैं इनसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो ध्यान से सुन लिया करो। How many layers of semiconductor does it DIAC है? जो डायक होती है उसमें कितने लेयर ऑफ सेमीकंडक्टर होती हैं? तो चार लेयर होती हैं, अल्टरनेट पी एन पी एन होती है, ठीक है, पी एन पी एन, तो चार आपका आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रायक में कितनी लेयर होती है? तो ट्रायक में भी चार होती है। देखो डायक और ट्रायक में ये मेन ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है, बस ये मेन फ़र्क होता है कि जो आप कह सकते हो जो डायक होता है वो ट्रायक ही होता है विदाउट गेट। हम बोलते हैं डायक क्या होता है, TRIAC without gate terminal.
क्योंकि इसमें, इसमें दो Triac में आपका दो तीन टर्मिनल होते हैं, टर्मिनल वन, टर्मिनल टू और गेट टर्मिनल तीन। इसमें बस वही दो टर्मिनल होते हैं, गेट टर्मिनल नहीं होते, इसलिए DIAC को generally TRIAC without gate terminal भी बोला जाता है। इसका भी आपका आंसर सही हो जाएगा। दोनों में चार चार लेयर होती है, अल्टरनेट पी और एन लेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the full form of DIAC. DIAC की फुल फॉर्म क्या है? तो जो DIAC है आपका, इसकी फुल फॉर्म होती है डायोड फॉर अल्टरनेटिंग करंट, ठीक है, आपका ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the full form of TRIAC. TRIAC की फुल फॉर्म क्या है? TRIAC की फुल फॉर्म है triode, triode for alternating current, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आप लोग वीडियो को बहुत कम देख रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है कि आप लोग के वीडियो बनाए जाएँ या नहीं बनाए जाएँ, रिस्पॉन्स समझ एकदम क्लियर नहीं हो रहा है। कुछ बच्चे, बहुत कम बच्चे देख रहे हैं ना, तो जैसे तरह से फाइनल ईयर के बच्चे देख रहे थे, सभी बच्चे बहुत सिंसियरली पूरे वीडियो देख रहे थे लास्ट तक, और एक वीडियो कई बार देख रहे थे और सभी मोस्टली बच्चे देख रहे थे, लेकिन आप लोगों का रिस्पॉन्स बिल्कुल भी सेटिस्फैक्ट्री नहीं है। समझ में नहीं आता कि वीडियो कंटिन्यू किया जाए या फिर नहीं किया जाए। अब आपके जो फाइनल ईयर के बच्चे थे वो इतने उस डेडिकेट होके वीडियो देखते थे कि उनके मैंने एक दिन में पाँच पाँच वीडियो डाले एक एक सब्जेक्ट के, लेकिन आप लोगों का रिस्पॉन्स ही बिल्कुल अच्छा नहीं है, एक वीडियो बनाने का दिल नहीं करता है। तो आप लोग रिस्पॉन्स अच्छा दो, अगर चाहते हो और वीडियो बनाए तो वीडियो को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें, ठीक है, ज़्यादा लोगों के पास पहुँचे और पूरा देखा करो वीडियो लास्ट तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्योंकि आपका एम सी क्यू हो रहा है, आपका इस तरह से काम नहीं चलेगा। आप जब तक क्वेश्चन से नहीं देखोगे, क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करोगे, एग्जाम में नहीं कर पाओगे, ये बात बिल्कुल ध्यान रखना। और ये आप सोच रहे हो कि चीटिंग हो जाएगी तो इसके भरोसे मत रहना। अब आपका बोर्ड बहुत ज़्यादा सख्त हो गया है, बहुत से बच्चों को नोटिस पहुंचा है और बहुत से बच्चों का एग्ज़ाम टर्मिनेट कर दिया गया है उस सब्जेक्ट का, पर्टिकुलर सब्जेक्ट का। तो इस सब के चक्कर में बिल्कुल मत रहना, आपको एकदम अपनी तैयारी अच्छे करके, अच्छे करके जाना और किसी चीज़ पे भरोसा नहीं करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are uni junction transistor use for. जो यूजेटी है आपका किसके लिए यूज किया जाता है? तो यूजेटी हमने आपको बताया एम्पलीफायर की तरह यूज नहीं किया जाता, बाकी ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर की तरह यूज किया जाती है। यूजेटी आपका ऑसिलेटर की तरह यूज किया जाता है, लेकिन इसमें ऑसिलेटर आपका नहीं है ऑप्शन में। तो यूजीलेटर है, यूजेटी है जो आपका स्विच की तरह भी यूज किया जाता है, कैसे? ऑन ऑफ स्विच की तरह, ठीक, ऑन ऑफ स्विचिंग डिवाइस की तरह। तो डी ऑप्शन आपका इसका सही हो जाए। एम्पलीफायर सर्किट के लिए बिल्कुल यूज नहीं किया जाता, ठीक है, और आपका ऑन ऑफ स्विचिंग डिवाइस के लिए यूज़ किया जाता है, डी ऑप्शन आपका सही है। देखते हैं next question, DIAC do not work with DC voltage. DIAC है जो आपका डीसी वोल्टेज की तरह काम नहीं करता है, इसमें ये लिखा है सही बात है गलत है, तो ये गलत बात है। DIAC एसी डीसी वोल्टेज के साथ काम तो करता है, लेकिन जो आउटपुट देता है वो वे-, वे-, वेरी करता है काफ़ी, ठीक है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट आउटपुट देता है, ठीक है, वेरी, बस ये है। तो ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि हाँ काम तो करता है, ठीक है, भले ही आउटपुट वेरिएबल देता है, जो भी चीज़ें आती हैं, लेकिन काम करता है डीसी वोल्टेज के साथ। What is the full form S C R? S C R की फुल फॉर्म क्या होगी? तो एस सी आर आपका होता है सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर, तो आपका ए ऑप्शन ही सही हो जाएगा, सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर, ठीक।
तो ए ऑप्शन आपका सही है, एस सी आर आपका होता है silicon control rectifier. Next question आपका यू जे टी यानी कि यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर, ठीक है, इसको बोल शॉर्ट में बोलते हैं U J T, have unidirectional conductivity and positive impedance characteristic. तो ये जो आपकी यूनिडायरेक्शनल कंडक्टिविटी तो रखता है, लेकिन ये पॉजिटिव इम्पीडेंस नहीं होती, ठीक है। इम्पीडेंस इसकी कैसी होती है, नेगेटिव, नेगेटिव रेजिस्टेंस रीजन में काम करता है यूजेटी। इसकी इम्पीडेंस कैसी होती है, नेगेटिव, और यूनिडायरेक्शनल कंडक्टिविटी तो यूनिडायरेक्शनल होती है, ये बात सही है, लेकिन इस क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव इम्पीडेंस कैरेक्टरिस्टिक है इसलिए स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव इम्पीडेंस कैरेक्टरिस्टिक होती है, इसलिए इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which type of material is in channel is, which type of material is the channel of UJT made of. UJT है, इसका जो चैनल है वो किस तरह का बना होता है। अगर हमने यूजेटी का आपको सिंबल नहीं बना के बताया है तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे यूजेटी कुछ इस तरह का होता है। ये आपका पी हो गया, ये है एन, ये आपका चैनल होता है, ठीक। ये यहाँ पे पी टाइप का मटेरियल सैंडविच किया जाता है, जिससे यहाँ पर आपका क्या एक पी एन यूनी जंक्शन हो, यूनी जंक्शन इसको बोलते हैं क्योंकि पी और एन के बीच में क्या एक ही जंक्शन बनना है, पी और एन के बीच में, इसे यूनी जंक्शन बोलते हैं। इधर आपका होता है एमिटर, ठीक है, एमिटर टर्मिनल। तो आपका पूछा है channel, which type of material channel, जो चैनल के लिए यूज होता है वो आपका कौन सा मटेरियल होता है, ये एन टाइप का, ठीक है। ये इसी से जो आपका मेनली करंट इलेक्ट्रॉन जो फ्लो होता है यही होता है एन टाइप का, ठीक। तो एन टाइप का मटेरियल होता है वो यूज़ किया जाता है यूजेटी में। अगर आप लोग अपना रिस्पॉन्स अच्छा दोगे तो मैं भी तो कोशिश करूँगी आप लोग के लिए अच्छा वीडियो बनाने के लिए। तो आप लोग इस वीडियो को जितना ज़्यादा अपने दोस्तों को सबको पहुँचा सके पहुँचाए, और आप लोग भी पूरा वीडियो लास्ट तक डेडिकेट होके देखा करें, इससे आपको भी बेनिफिट होगा और मुझे भी पता लगेगा कि हाँ आप लोग इंटरेस्ट ले रहे हो, तो फिर मैं भी आपके और वीडियो बनाऊंगी। तो एक दो क्वेश्चन और हैं, दो तीन क्वेश्चन और हैं, बस दो क्वेश्चन है, आप लोग पेशेंस रख के सुन लेना, इजी क्वेश्चन है, ठीक। What is the intrinsic stand off ratio, इस तरह के क्वेश्चन आप पूछे जा रहे हैं क्योंकि आपके सीनियर्स के एग्जाम में कई न्यूमेरिकल पूछे गए हैं हर एग्जाम में, इसलिए मैंने छोटे-छोटे न्यूमेरिकल लिए हैं जो आपके पूछे जा सकते हैं। आप लोग सिंसियरली देख लेना, आपको इवन वैल्यू तक ये मिल जाएंगी, ठीक है। What is the intrinsic stand off ratio, stand, intrinsic stand off ratio पूछा है आपसे ईटा यूजेटी का, जबकि आर बी वन की वैल्यू आपको दी गई है और आर बी बी की वैल्यू दी गई है। आपने आपने यूजेटी पढ़ा होगा तो ये चीज़ें आपको पता होंगी, बाकी मैं आपको यहाँ डायरेक्ट बता देती हूँ। इंट्रिंसिक स्टैंड ऑफ रेशियो आपका जो होता है ईटा, वो आपका होता है आर बी वन, ठीक है, divide by R B B.
तो आर बी वन की आपकी वैल्यू दी है टेन किलो ओम और आर बी बी की दी है फिफ्टीन किलो ओम। तो टेन बाई फिफ्टीन जो आपका होगा वो हो जाएगा आपका ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन, यानी कि आपका ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। यहाँ देखना intrinsic stand off ratio eta आपका होता है R B one upon R B B, ठीक है, ये फॉर्मूला ध्यान रखना, आप बाकी आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो R B one upon R two, R B one आपको यहाँ दिया था टेन, आर बी बी आपको फिफ्टीन, तो टेन बाई फिफ्टीन हमने निकाल लिया जीरो पॉइंट सिक्स सेवन। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, ये बस आपके अपने दिमाग में बैठा लेना। What is the generalise rules for the voltage across resistor R B one in A U J T. एक जनरलाइज जनरल वैल्यू क्या होती है, वो जो आर बी वोल्टेज होता है across R B one, R B one resistor के अक्रॉस वोल्टेज होता है, उसकी एक जनरल वैल्यू क्या होती है, तो उसकी जो एक जनरल वैल्यू होती है वो आपकी होती है R B one divide by R B one plus R B two into V B. कभी आपको पढ़ाऊँगी तो डिटेल में ये भी समझा दूँगी कि किस तरह से आता है। फ़िलहाल आप लोग बस ये चीज़ अपने दिमाग में रख लेना, ठीक। तो वीडियो आपको सभी का अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, नहीं अच्छा लगा हो तो डिसलाइक कर देना, और बाकी कमेंट करके बताना वीडियो कैसा अच्छा लगा, और अपने कॉलेज के या जो भी आपके ग्रुप हों सभी ग्रुपों में वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी आपसे मुलाकात होती है किसी नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छे क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए अलविदा।